कि एक इस फीचर यह भी है पाची में कि आप भी ना मलब थ्रॉटल दिए इसको तुला सकते हैं ट्रेशिव कर में अगर आपके मदला हाद में पीन करा होगी है कि पीकव अच्छी है बहुत अच्छी पीकव है देख लेते कि नहीं जाती फर्स्ट गेर में अगर वाई जाए से कि यह अगर में शिक्स्टी सेवन लुक दिखा लो इसकी तो गाइज देख सकते आप लोग वाई वेलकम बैक तो माइच यूटूब चैनल तो गाइज आज की वीडियो में आपके लिए लिया हो ब्रैंड न्यू अपाची बंसिटी टूटाजन टूजन तो अभी मैं आपको थोड़ा बत बताता हूं एंड इसकी LED देख सकते हो आप यह भी काफी अच्छी लगती है एंड इसमें फीचर भी आते है वह आपको मैं भी प्ताता हूं एंड आपको अभी मतलब है शौट शौट में बता दू तो 130 and 90 का इसमें टायर है एंड शार आ पर सेंसर है एंड डवल डिसक है एंड आप पिछे पी दिख सकते हैं एक और डिसक है एंड टायर इसमें हमार को अल्रेडी रेड मिलते है कोई मार को कलर्वका नहीं जो अतनी है जो कि बहुत अच्छी कॉम्बिनेशन साथ बहुत बड़ी अलगते है बिल्कुल सेक्सी हमार को मिल सिंगल मिलती है एक एंड जो कि इसमें सोड़ी सी फिनिशिंग दीवी है डबल की एंड ऐसी कुछ लुक है का इस बाइक की एंड मैट ब्लैक में है यह स्पेशल एडिशन है गाईज यह बाइक अपाची 164 वी 2022 स्पेशल एडिशन तो गाईज अभी इसको चला करें तो गाईज अभी चलते राइट करते स्टार्ट तो चैक करते कैसी यह बाइक है मैं भी फर्स टाइम जारा हूं गाईस तो मेरा फर्स्ट एक्विशन सुने लाला है अब पाची चलाने का तो गाईज सबसे पहले मैं आपको साउंड सुनाता हूं तो मोड अभी स्पोर्ट लगा हूं आप देख सकते हैं स्पोर्ट मोड आ रहा है यहां पर लिखके तो इंडिकेटर कर देते हैं और गाईज इसमें एड़ेस्टेबल ब्रेक लीवर एंड यह भी है क्लेच तो अभी करते स्टार्ट तो गाईज काफी अच्छी पावर है स्पोर्ट मोड में मैंने डाली वी है एंड एवरेज स्पीड का भी इसमें पता रहा है 29 किलोमेटर पर आवर इसमें एक नैट किया हुआ है बाई ने अपने बाई की बाई के ब्रेंड न्यू बिलकुल देख सकते हैं आप 984 90 b काफी अच्छी है तो मेरा फर्स्टायम दान रहा हुं एंड आपको भी से मिल सकती है अगर आपको लेनी ब्लूटूथे ब्लूटूथ ए बहुत अच्छी बात है गेर कोईशिन इंडिकर भी है चाहिस ज्याहन से कर सकते हैं मोड जिसमें एंड यह रही अपनी एन श लारे भाई जिन की यह बाइक है रेन मोड अर्बन मोड में करके देखते हैं तो गाइस जो इस बाइक की मैं आपको थोड़ी बहुत मतलब में में स्पेसिफिकेशन बजा देता हूं यह 159 CC का इसका इंजिन है एंड यह जो प्रोड्यूस करता है उसेंटी पॉइंटी पॉइंट सिक्स बीएच्पी एंड फॉर्टिन पॉइंट फाइफ एनम की टॉर् अब इसकी में आपको बता दिया बाकित आपको बता यह जादा बताने की मैं बताऊंगा भी नहीं इससे बोर रोएंगे साउंड काफी अच्छी जार इसकी और यहां से आप कर सकते हैं इसमें Bluetooth connectivity तो अभी यह बता रहा है कि हम थाड गेर में तो यह काफी अच्छी बात ल कि तो इसको क्लोज थ्रॉटल वोर्स मोड में पढ़ गी और उसके लिए हमार को क्लोज थ्रॉटल करना बढ़ता है तो मेरे को अपनी एनने से जारा पाउर लग रही है इसमें है फीचर तो इसमें हई है देख सकते हो आप और गाइज लीन भी काशी अच्छे हो रहे है तो अभी तो मैं मतलब सिर्फ एक रिव्यू टाइक वीडियो बना रहा हूं है और उसके बाद भी कभी हम वीडियो बनाते रहेंगे तो यह भी अपने भाई भाई ने लिए न्यू तो बाकिस में ऐसा कुछ है यहां से हम ला और अइंड ट्रेक की बात करें वो यह मैं भी चैक कर रहा हूँ और ऊपको मैं ढंक से चैक कर करके बताऊंगा फिलाधर में लीन काफी अच्छे और अधी काफी अच्छी है तो प्लाइस काफी आप बिछे कर दिए अपैज प्रूलर मतर्स पार अ कि आपको लेनी हो ए काफी प्यारी साउंड है गाइज लीन भी बहुत प्यारे हो रहे हैं मतलब यार अब अच्छी कि मैं को फर्स्ट बाइक लगी जो मैं को पसंद आई इससे पुराना मोडल मैं को बिलकुल भी फ्हननी है प्रेक करते एक बार चाहिए यहां करते है बहुत अच्छी बाइक है बहुत अच्छी मैंने सो चन था इतनी में को तो गाइज भी कर दिमेन बाइक आफ एक बार आप फिर से देख लो बाइक आपको मैं दिखा देता हूं एंड वाइट अलाएस भी काफी पार लग रहे है तो मतलब जो कलर कॉंबिनेशन दिया हुआ है बहुत अच्छा है एंड डबल एक्जास्ट है तो इसकी वज़े से अवाज बहुत अच्छी है एंड ओवरॉल बाइक कुछ ऐसी है तो अभी फिर वापीस जाएंगे हम यहां से एंड फिर आपको दिखाऊंगा कैसी है तो गाइस अभी हमने डिशाइड के हम थोड़ा के चलते हैं तो वाई मतलब गाइस फर्स टाइम में चला रहा हूं इसको एंड मैं आपको बहुत अभी भी क्या बाइक लेख सकते हो यह एंड गाइस सबसे में जो बात है बाइक की पावर को छोड़के जो सबसे में बात है वह प्राइज तो गाइस दो इस ब प्राइज है शोलन में इमाचल के शोलन में वह एक लाग साथ हजार तो इससी वीडियो में शिरफ तो गाइस काफी अच्छी है मैं आपको बगा कोई दिखा रहा हूं एंड हमारा को में बखाने का यह उत्ता है मतलब जाता है लेकिन जो और भी सब कुछ है कमफटेबल है बहुत कमफटेबल है मतलब मेरी बाइक जाता तो कमफटेबल है यह और सिटिंग बॉस्टर काफी कमफटेबल है एंड ब्रेक मैंने इसी देख लिया मतलब देखिक आप एंड बहुत अच्छी इसमें कावर तो ब्रेक काफी अच्छी है यहां पर मैं बाइक को मोड़ता हूं एंड देखता हूं कि हम मोड़ पाएंगे इसको इजी लिया नहीं तो इसकी तो वो भी मैं लो कटिंग में इसकी मेरी बाइक से ज़्याद है अगा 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 तो गाइस अभी समान ले लिया हमने तो चलते हैं तो अभी चल दिया बाइक सेकंड गयर में पीक अच्छी है बहुत अच्छी पीकप इसकी बड़ी जो इसमें बात है गाईज इसमें फीचर काफी है ब्लोटूट से कने अक्तिवीटी है एंड गेर पॉजिशन इंडिकेटर है मतलब कम बहुत मैं बहुत को कम है लेकिन और तो बात है वह है मोर्स जुसमें मोर्स भी आप देख सकते हो सब्सक्राइब नहीं आप अधर भाग रहे बाइक सब्सक्राइब तो आपको पता लग जाएगा कैसी बाइक है आपको लेनी जाए कि नहीं मैं आपको लास्ट में एक बार अच्छे सब्टा दूँगा तो फिलाल मैं अपनी बाइक साथ इसको कंपेर करूँ तो जैसे कि वह तो थोड़ी स्पोर्ट पॉजिशन वाली है जैसके आपको पता ही है तो यह जार रख कंफर्टेबल है और वह थोड़ी बगाने की उसमें पॉजिशन में बाकि और को कुछ नहीं है और ब्रेकिंग जारा बढ़िया इसमें लगी मेर को एंड़ वैसे अभी बैं द्टन के किशला नहीं भी है पर इसमें है कि अ से म्हिशनики अफिकल लेंज जो से मेन है विंचर एन्टाले सबस्क्रति है मतलई तक तक तो ईजर्ण दरती आब है तो गाइज बैक लूक के बाई की कुछ ऐसी है एंड साइड से देख सकते आप अपाची के इसमें ब्रैंडिंगे सब कुछ है एंड मैट ब्लैक के कलर देख सकते आप सबसे में जिसकी कुछ चीज है वह लाइट तो गाइज अभी चलते हैं यहां थोड़ी दे रुके थे जूश कर रहा हमने पिया एंड मिरर काफी अच्छे जैसके में आपको पहले पाया तो अभी है स्पोर्स मोड में एंड सबसे में अच्छी बात है जो गेर पॉजिशन इंडिकेटर है हम जो गाइस लीवर है हम वह भी एड्जैस्ट कर सकते हैं जैसके अभी एक पर है तो यहां से हम दो पर कर सकते हैं यह थोड़ा कि चला गया एंड तीन बे करेंगे तो यहां पर तो ठीक है तो अभी मोड़ते वाइक अच्छा फीचर है उस फीचर का में नाम याद नहीं आ रहा है लेकर फीचर में आको दिखा रहा हूं and overall पाइक काफी अच्छी है तो भी मैं मोड चेंज करके रेखता हूं तो अब है रेन मोड में रेन मोड में रेन मोड में शायद आई थिंग सबसे कम पावर होती है तो वहाई सेकंड गेर में 67 तो बहुत अच्छी पावर है यार कमाल की पावर इस बाइक में अब पावर नेक्स लेवल फुल पावर लीन होते है देख सकते हो आप बिल्कुल कॉंफिडेंस फील होगा आपको बिल्कुल एसे नगया कि बाइक स्कृत हो रही है तो काफी अच्छी है यार वाई तो गाइस आप ले सकते हो मैं आपको रेक्मेंड करूंगा बिल्कुल यह बाइक ले सकते हो मैं आपको एन्स और शिटी से जादा बढ़िया यह बाइक है एंड कमफरेबल भी है एंड स्पोर्ट्स भी है स्वोट्स भी जादा है और साउंड भी अच्छी है तोड़ी ची और गवाकर लेखते है तो 80-80 तक बिल्कुल नर्मल चल जाती है एंड वाइब्रेशन काफी कम है वाई इसमें बिल्कुल ना के बराबर वाइब्रेशन है बस थ्रॉटर में थोड़ी बाद मिलती है बाकी बिल्कुल नहीं है कि अच्छी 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 और वन थर्टी सेक्शन के टायर है ना तो इसमें ठीक था कुछ आपते हैं तो गाइस आई होप आपको इंजाए कर रहे हो गया वीडियो तो गाई यह मेरा प्रॉपर रिव्यू था लेकिन मैं अपना राइट कर रहा हूं फर्स्ट राइट एक्स्पिरियंस है में रहे है और कोई प्रॉपर रिव्यू नहीं है मला आपको मैंने इसकी थोड़ी पहुत इंपोर्मिशन दे दिये और गाई इसमें फिफ्ट यह र आइक लेट लेट लेकिन रोड के साफ से इतनी हम बगा रहे है तो बिल्कुल मतलब इसका रिस्पॉंस बहुत बढ़िया है कोई आपको दिख कर नहीं कि बगाने में कॉंफिटेंस बहुत बढ़िया एगा और लोग भी अच्छी है और वाइट कि इसमें डेलाइट है जो जब इसकी सीट पर बैठ तो ऐसा लगता है नहीं कि यह 160 कभाई का है जैसे कि आप देख सकते हो यहां से कैसा वीव आ रहा है एंड टैंक में यहां पर 3D का हमार को लोगों मिल जाता है 160 तो गाइस आई होप आपको अगर कोई दाउट होगा इसको मिल लेने से पहले तो व क्र τι देख सकते pepp ai लू रोड परेजेंट बहुत अच्छिए कि और वाइट लॉइस अच्छी लग रहे है and सारे comparison and overall सारी वीडियोज आएगी इस चैनल पर तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करो अपने भाई को सपोर्ट करो तो गाइस मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाई बाई and टेक क्यार गुडबाई